आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक South Indian क्यूजीन। जी हाँ, आज हम प्रिपेयर कर रहे हैं एक साउथ इंडियन डिश जो बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको समझ में आ गया है कि हम क्या बना रहे हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को यहीं पर पॉज करके मुझे इसका नाम कमेंट करके बताइए। और सच बता रही हूँ, ये बहुत ही Simple तरीके से बनाई जाती है, बहुत ही कम मसालों के साथ, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा।
Hello friends, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए वीडियो को फटाफट शुरू कर लेते हैं।
तो आज हम बना रहे हैं potato sagu और इसके लिए मैंने यहाँ कढ़ाई चढ़ाई है गैस पे और इसमें हम दो से तीन टेबल स्पून तेल ले रहे हैं। मैंने सरसों का लिया, आप कोई सा भी ले सकते हैं। अब तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, एक पिंच हींग, हाफ टी स्पून जीरा, एक टीस्पून हम इसमें राई डालेंगे, साथ ही एक टीस्पून चना दाल और हाफ टी स्पून उड़द की दाल डालेंगे। ठीक है, हमें इनको हल्का सा सौते कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारी चीज़ें डाल दी हैं, मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा इसे लाल नहीं करेंगे, हल्का सा सौते करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हर, हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च ली है जिसे बीच से कट करके स्लिट कट किया है मैंने और डाल दिया है। साथ ही South Indian खाना है तो करी लीव्स तो जाएगा ही जाएगा, मैंने यहाँ पे करी लीव्स डाली है। उसके बाद एक छोटा साइज़ का प्याज मैंने रफली चॉप करके डाल दिया है। प्याज का हमें कलर नहीं चेंज करना है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का सा इसे सौते करेंगे। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है एक टमाटर जिसे भी रफली चॉप करके डाला है। बहुत लोग इसमें टमाटर नहीं डालते हैं तो आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे कुछ लोग थोड़ी सी सब्जियाँ भी डालते हैं, जैसे कि आप इसमें एक मुट्ठी हरी मटर और दो से तीन चम्मच कटी हुई गाजर डाल सकते हो। और ज़्यादा सब्जियाँ इसमें नहीं डाल डालते हैं, इसलिए मैंने कुछ भी नहीं डाला है। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार, और एकदम एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर को स्किप कर सकते हैं, नहीं भी डाला जाता है, बस मैंने थोड़ा सा कलर के लिए डाला डाला है इसमें। ठीक है, तो बस ये बहुत ही कम मसालों के साथ ही बनाई जाती है। अब हमें चाहिए होगा बेसन, तो मैंने यहाँ एक कटोरी में एक टेबल स्पून बेसन लिया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक घोल बना लेंगे। तो ये स्लरी हमें बनाकर तैयार करनी है और potato sagu में ये ज़रूर से डाली जाती है, तो इसको ज़रूर डालिएगा। बहुत ही अच्छा टेस्ट और एक बाइंडिंग और टेक्सचर आता है हमारी सब्जी में इससे। तो इसे मैंने देखिए डाल दिया है और इसको मिक्स करेंगे और जैसे ही मिक्स करेंगे ये थोड़ी सी थिक हो जाएगी, है ना। ये देखिए, तो बस इसे एक मिनट के लिए हल्का सा इसे पका लेना है क्योंकि बेसन है ये। और उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो सब्जी की जो कंसिस्टेंसी है यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, थोड़ी सी पतली या गाढ़ी जैसे भी रखना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे मीडियम थिकनेस में रखा है इसे, तो मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें एक उबाल आने का वेट करेंगे। जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा हम इसमें आलू डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक बार मिक्स कर दिया है और मैंने आलू को पहले से उबाल के रखा था क्योंकि इसमें हमें उबले हुए आलू की ज़रूरत है। मैंने तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं और इसे हाथ से मैश कर देंगे।
बहुत ज़्यादा भी मैश नहीं करना है, लेकिन हाँ बहुत बड़े-बड़े पीसेस भी आलू के नहीं रखने हैं। कुछ इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में इसे तोड़ लेना है, मैश कर लेना है। अब इन आलूओं को हम डाल देंगे अपनी ग्रेवी में और एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे। बहुत ही कम मसालों के साथ बनता है, लेकिन ये सच बता रहे हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये। तो अब मीडियम फ्लेम पे हमने इसे पका लेना है 10 मिनट के लिए और इसमें कोई भी मसाला अब नहीं जाएगा। हम ना तो इसमें गरम मसाला डालेंगे, ना धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, कुछ भी नहीं जाएगा, फिर भी ये बहुत ही अच्छी लगती है। 10 मिनट बाद सब्जी तैयार है। लास्ट में मैंने हरा धनिया डाल दिया है और बस मिक्स कर देंगे। कंसिस्टेंसी आप देखिए कुछ इस तरह से मैंने रखी है और हल्की सी ये थिक होती है ठंडी होने पर, ज़्यादा नहीं, लेकिन ये कंसिस्टेंसी मुझे बिल्कुल सही लग रही है। आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, थोड़ी सी गाढ़ी या पतली जैसा भी चाहो। अब गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और मैं यहाँ पे सर्व कर रही हूँ। ये potato sagu आप किसी भी South Indian रेस्टोरेंट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको डोसे के साथ, इडली के साथ, सेट डोसा के साथ स्पेशली सर्व किया जाता है। बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे पूड़ी के साथ भी खाया जाता है और पूड़ी के साथ इसका कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा होता है। अब मैंने यहाँ पे प्लेट लगा ली है, potato sagu रख दिया और गर्मा गर्म पूड़ी रख दी है, साथ में खीरे का रायता है और ये कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है और सच में इसे पूड़ी के साथ बहुत पसंद किया जाता है या फिर राइस के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। और डोसा वगैरह बना रहे हैं तो उसके साथ ज़रूर सर्व करिए। बहुत ही टेस्टी सब्जी ये हमारी बनकर तैयार हुई है। तो इस तरह से मैंने इसे तैयार किया है बहुत ही कम समय में, बहुत ही जल्दी बन जाती है। लेकिन आपको लग रहा होगा इतनी जल्दी बहुत ही कम मसालों के साथ बनाई गई है तो पता नहीं कैसा हो, तो मैं सच बता रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप इसे ज़रूर बनाइएगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये आपको पसंद आएगी। इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको आज की ये स्पेशल Recipe पसंद आई है। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को Subscribe करिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। इंडिया स्क्रीन पर आपको कुछ रेसिपीज़ दिख रही हैं, उन्हें देखना प्लीज़ बिल्कुल मत भूलिए। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको आज की ये Recipe कैसी लगी। एंजॉय।